देरिक्टर देविधधवन जल्दी बड़े परदे पर लाने को तयार है एक और 90's की सूपर हिट कॉमेडी कुली नमबर वन इससे पहले भी वसल्मान खान स्टारर फिल्म जुड़वा का रिमेक बना चुके हैं जिसमें उनके बेटे वरुंधवन ने ही लीड रोल प्ले किया था 1995 में आये इस कॉमेडी जॉनर की मूवी में लीड रोल में थे गोविंदा और करिश्मा कपूर और तब भी इसका डेरिक्शन देविधधवन ने ही किया था खबरे हैं कि इस फिल्म के रिमेक में फिर एक बार वरुंधवन लीड रोल में नजर आएंगे और साथ ही उनके ओपूसर दिखाई देंगी आलिया भट खबरे तो ये भी हैं कि देविध साल 1999 में आई फिल्म बीवी नमबर वन का रिमेक बनाने के बारे में भी सोच रहे हैं लेकिन बाद में उन्होंने कुली नमबर वन पर अपना मन बना लिया खबरों की माने तो फिल्म का रिमेक इसी साल तैयार किया जाएगा और इसी साल रिलीज भी कर दिया जाएगा इस फिल्म के रिमेक पार्ट में पहले सारा अलि खान को कास करने की खबरे थी लेकिन अब कहा जा रहा है कि आलिया इस फिल्म में लीड रोल प्ले करेंगी फिल्म के पहले पार्ट में कादर खान और शक्ति कपूर का भी एहम रोल था लेकिन अब हाली में हुए वेटरन आक्टर कादर खान के निधन के बाद ये देखना दिलजस्ट होगा कि इस बार उनका रोल किस से रड़ प्लेस किया जाता है और क्या ये आक्टर उनके रोल के स साथ जस्टिस कर भी पाते हैं या नहीं वरंदब जल्ड ही फिल्म कलंक में लीड रोल प्ले करते नजर आएंगे फिल्म की तैयारियों के उनके वीडियो काफी वक्त से सूशल मीडिया पर वायल हो रहे हैं ये एक एक्टर फिल्म होगी जिसका फैंस को बहुत बेसबरी से इंतिजार कर रही है